ये सत्ता विमर्श का यूट्यूब चैनल है। अब आप किरण राय से नौ बजे नौ खबर सुनिए। देश में कोरोना संक्रमितों की संख्या तीन लाख नौ हजार छह सौ तीन हो गई है। पिछले 24 घंटों में सबसे ज्यादा ग्यारह हजार तीन सौ चौदह मरीज बढ़े और तीन सौ अट्ठासी लोगों ने जान गंवाई। मरीजों की संख्या लगातार तीसरे दिन ग्यारह हजार से ज्यादा है। दिल्ली की हालत बिगड़ने को लेकर गृह मंत्री Amit Shah कल सीएम Arvind kejriwal के साथ बैठक करेंगे। कांग्रेस सांसद Rahul Gandhi ने एक बार फिर लॉकडाउन को लेकर मोदी सरकार को घेरा है। राहुल ने ट्विटर पर चार ग्राफ पोस्ट किए हैं, जिनमें दिख रहा है कि लॉकडाउन के चारों फेज में कोरोना के केस बढ़े। राहुल ने कोट किया है कि बार-बार एक ही पागलपन करते हुए अलग-अलग नतीजों की उम्मीद की जा रही है। देश में कोरोना के बढ़ते मामलों के बीच बुरी खबर ये है कि अमेरिका के बाद भारत दूसरा ऐसा देश बन गया है जहां सबसे ज्यादा संख्या में कोरोना के गंभीर मरीज हैं। ऐसे मरीज जो वेंटिलेटर या फिर ऑक्सीजन सपोर्ट के सहारे हैं। अमेरिका में ऐसे मरीजों की संख्या सोलह हजार आठ सौ सत्ताईस है, जबकि भारत में आठ हजार नौ सौ चौवालीस है। दुनिया में हर रोज सबसे ज्यादा मौतों के मामले में भारत चौथे नंबर पर है। सूंघने की क्षमता क्षीण होना और स्वाद का पता न चलने को भी सरकार ने कोरोना के लक्षणों में शामिल कर लिया है। अमेरिका ने मई की शुरुआत में ही इसे अपनी सूची में शामिल कर लिया था। पहले के सात लक्षणों में बुखार, कफ, थकान, सांस लेने में दिक्कत, बलगम के साथ खांसी, मांसपेशियों में दर्द, नाक से पानी बहना, गला खराब होना, दस्त होना जैसे लक्षण शामिल थे। देश के नए नक्शे के लिए नेपाल की संसद में लाया गया संविधान संशोधन विधेयक पारित हो गया है। विधेयक पर नेपाली संसद के अध्यक्ष ने वोटिंग कराई, जिसका सभी सांसदों ने समर्थन किया। इस नए राजनीतिक नक्शे में भारत के कालापानी, लिपुलेख और लिम्पियाधुरा को नेपाल का हिस्सा बताया गया है। संक्रामक रोगों के अमेरिकी एक्सपर्ट डॉक्टर एंथोनी फॉसी ने चेतावनी दी है कि अगर अमेरिकी राज्यों में लॉकडाउन में ढील दी गई तो Coronavirus फिर से बहुत भयावह कहर ढाएगा। डॉक्टर फॉसी ने कहा कि जब आपको अस्पताल में मरीजों की संख्या बढ़ती हुई दिखाई दे तो समझ जाइए कि आप गलत दिशा में काम कर रहे हैं।
चीन में Covid-19 के फिर से सक्रिय होने की खबर है। राजधानी पेइचिंग में छह नए मामले सामने आने के बाद कई बाजारों को बंद कर दिया गया है। पेइचिंग में पिछले तीन दिन में संक्रमितों की संख्या बढ़कर नौ हो गई है, जबकि देश के अन्य हिस्सों में संक्रमण के 12 नए मामले सामने आए हैं। पेइचिंग के शिनफादी बाजार में सेलमन मछली को काटने वाले बोर्ड पर Coronavirus पाया गया। पाकिस्तान के पूर्व कप्तान शाहिद अफरीदी कोरोना पॉजिटिव पाए गए हैं। पूर्व ऑलराउंडर ने ट्वीट में कहा, मैं गुरुवार से बीमार महसूस कर रहा हूं, शरीर में काफी दर्द है, मैंने टेस्ट कराया और बदकिस्मती से मैं पॉजिटिव हूं। पाकिस्तान के पूर्व पीएम शाहिद खान अब्बासी और यूसुफ रजा गिलानी भी संक्रमित पाए गए हैं। भारतीय मूल की Anmol Narang US Military Acadmey से ग्रेजुएट होने वाली पहली सिख बन गई हैं। उन्होंने वेस्ट पॉइंट मिलिट्री एकेडमी से न्यूक्लियर इंजीनियरिंग में चार साल की डिग्री पूरी की है। ग्रेजुएशन के बाद ओक्लाहोमा के फोर्ट सील में उन्हें बेसिक ऑफिसर लीडरशिप कोर्स पूरा करना होगा। इसके बाद वो अमेरिकी एयरफोर्स को ज्वाइन करेंगी। फिलहाल के लिए इतना ही। देखते और सुनते रहिए सत्ता विमर्श।